Good morning to our students, है ना। देखिए हम लोग आज जो सीखेंगे, है ना, तो हम लोग जैसे ही जानते हैं कि अभी अभी जो इसरो का जो एम ओ एम था, यानी मार्स ऑर्बिटर मिशन जो हमारा था, जो इंडिया का बहुत ही गौरवान्वित पल था जब मार्स भेजा, मार्स पर जो हम लोग पहुंच पाए थे। तो आज कहने का मतलब है कि उसने एक इमेज भेजा है फोबोस का, है ना। तो फोबोस के बारे में कुछ जानकारी हम लोग जानते हैं कि मंगल ग्रह जो चौथा ऐसा ग्रह है, है ना, पृथ्वी से दूरी के हिसाब से ये हमारा चौथा ग्रह है। सूर्य के सूर्य सूर्य के दूरी के हिसाब से ये चौथा ग्रह है, है ना, जो चार नंबर पे आता है, है ना। तो उसको मार्स के नाम से जानते हैं, मंगल के। इसके दो उपग्रह हैं, डोमो है नहीं, डिमोस और फोबोस, है ना। तो फोबोस जो है बहुत ही काला दिखाई, बहुत ही संग, बहुत ही माने ऊपर से बहुत काला, इसका फोटो ले पाना बहुत ही कष्ट है, है ना, बहुत ही ज़्यादा, है ना। तो कितना का समय के बाद बहुत ही ये समय आया है जिसके बाद जो है हमारा जो ऑर्बिटर मिशन है, है ना, उसने फोबोस का इमेज ले पाया, कैप्चर कर पाई है, है ना। तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे, है ना, सबसे बड़ा ये जो है, है ना, ये फोबोस नाम जो है इसका धरा गया, जो फोबोस नाम रखा गया ये यूनानी देवता के नाम पर रखा गया है, एक यूनानी देवता के नाम पर रखा गया है, है ना। ये यहाँ देखिए चौथा ग्रह लिख दिया गया है ना, और ये सबसे बड़ा नज़दीक है, ये सबसे बड़ा भी है, माने दोनों ग्रहों में डिमोस और फोबोस में ये बड़ा है और नज़दीक भी है। इसकी खोज अठारह सौ सतहत्तर ईस्वी में हुई थी। त्रिज्या ग्यारह दशमलव टू सिक्स सेवन किलोमीटर है, सतह पंद्रह सौ अड़तालीस दशमलव थ्री किलोमीटर स्क्वायर का है और तापमान जो इस पर है अराउंड दो सौ तैंतीस केल्विन का है, दो सौ तैंतीस केल्विन का एवरेज है, है ना। घूर्णन अवधि इसकी साइक्रोनस होती है, एवरेज कक्षीय गति दो दशमलव एक तीन किलोमीटर पर सेकेंड होती है। ये सारा डेटा आपको लिख दिया गया है, है ना, आप इसको देखिएगा। उसके बाद इसका जो स्ट्रक्चर है, स्ट्रक्चर एकदम पूरा बेढंगा है, है ना, स्ट्रक्चर एकदम पूरा बेढंग है। देखिएगा कहीं पर कहीं पर गड्ढा है, कहीं पर गड्ढा, तो उसके गड्ढे का जो अलग अलग प्रकार से अलग अलग साइज के अलग अलग प्रकार के गड्ढे जो मिले हैं उसके क्रम से नाम है स्टिकनी, ग्रिंडिंग, रोचे, है ना, स्क्लोस्काई, है ना। उसके बाद देखिए, है ना, इसरो हमारा जो कब गया था, है ना, जब मार्स में हम लोग पहुंचे थे, हम लोग जानते हैं कि पहली प्रयास में पहली बार और सबसे कम, सबसे बोले तो सबसे चीप या फिर सबसे सस्ते या सबसे कम और सबसे उन्नत तरीके से एक बार में पहुंचने वाला एकमात्र देश भारत बना था, है ना, और पहली बार में पहुंचने वाला यूनिक देश, है ना। तो यहाँ पे इंडिया इंडिया का जो स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है जिसको हम लोग इसरो बोलते हैं, बेंगलुरु इसका, बेंगलुरु में इसका हेडक्वार्टर है, है ना। तो इसने प्रथम मंगलयान जो भेजा था जिसका मार्स ऑर्बिटर मिशन नाम था, एम ओ एम, ये सबसे पहले अंतरिक्ष अभियान में भेजा था जो मंगल पे गया था, इंडिया का इसरो का आ, अपना ये था, है ना। इसका जो टोटल भेजने में जो खर्च आया था अराउंड 450 करोड़ का था वजन, है ना। यहाँ पे तेरह सौ सैंतीस दशमलव दो के लिए केजी का था और ये लॉन्च हुआ था पाँच नवंबर 2013 को, जबकि ये रीच हुआ था 24 सितंबर 2014 को ये पहुंच पाई थी, अराउंड साल भर लगे, है ना, ऊपर लगे। उसके बाद प्रक्षेपण जो है ये एस डी एस सी से हुआ था, सतीश धवन स्पेस सेंटर। सतीश धवन जो स्पेस सेंटर है, है ना, उनसे वहां से इसको प्रक्षेपित किया गया था। इसको और भी अगर किसी नाम से जानते हैं तो मंगल कक्षत्रिय मिशन के नाम से भी इसको जाना जाता है। तो ये फोबोस है। फोबोस का वाकई में इमेज जो लेना है बहुत ही कष्टकारक है, है ना, बहुत ही ज़्यादा। जब इसका हम लोग डायग्राम देखेंगे, देखे, है ना, तो बहुत ही ज़्यादा कष्टकारक रहा, है ना। बहुत ही इतना ना छोटा दिखता है, इतना ना छोटा दिखता है, इसका इमेज ले पाना, एक ब्लैक होने के कारण ये लाइट को रिफ्लेक्ट नहीं करता है, तो इसका जो है फोटो ले पाना हमारे लिए बहुत मुश्किल है, है ना। हमारे जो ऑर्बिटर थे उसके लिए भी बहुत ही कष्टकारक रहा। आने कहने का मतलब चलिए, है ना, ये हमारा एक सक्सेस है कि अभी इतना दिन होने के बाद भी छः से सात साल हो गए मार्स ऑर्बिटर को भेजे हुए, है ना, मंगलयान को भेजे हुए, लेकिन अभी भी वो कार्य रूप से कार्य कर रहा है अभी, ठीक है, है ना। तो इसलिए, है ना, हम सबको बधाई देते हैं, है ना। ये हमारा अभी भी आ, मतलब मार्स ऑर्बिटर मिशन जो है काम कर रहा है, है ना। तो ये फोबोस था जिसके बारे में हमने कुछ जानकारी आपको दी, है ना। और अगर ऐसी जानकारी के लिए जुड़े रहना चाहते हैं, है ना, तो बेल आइकन को हिट कर लीजिए, है ना। सब्सक्राइब किए हैं तो बेल आइकन को हिट कर लीजिए, नहीं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। Thank you.